दोस्तों, रिसर्च के अनुसार पता चला है कि आज के वर्तमान समय में धरती का हर दूसरा व्यक्ति न केवल मदिरा पीता है बल्कि इसे पीने में बड़ा ही गर्व महसूस करता है। लेकिन मित्रों, क्या आपको पता है कि हिंदू धर्म में मदिरापान को सबसे बड़े पापों की श्रेणी में रखा गया है। मदिरापान को सबसे बड़े कुकर्मों में गिना जाता है। हिंदू धर्म शास्त्रों में शराब को लेकर क्या लिखा गया है और शराबी व्यक्ति को मृत्यु के बाद नरक लोक में कौन-कौन सी सजा दी जाती है, आज के इस वीडियो में हम विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप सभी दर्शकों से निवेदन है कि वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Satya Dharm Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही शास्त्रों से जुड़ी जानकारियां मिलती रहे। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में कई तरह के पाप और उन्हें करने पर मिलने वाले सजाओं का वर्णन मिल जाएगा। इसी तरह भागवत गीता में पांच तरह के महापाप बताए गए हैं और मित्रों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इन पांचों महापापों में सबसे बड़ा पाप मदिरा पान को बताया गया है। मदिरा पान के अलावा भागवत गीता में ब्रह्मा हत्या, चोरी, गुरु स्त्री से संबंध और विश्वासघात करने को भी महापाप की श्रेणी में रखा गया है। दोस्तों, जहां भी मदिरा पहुंचती है वहां आदमी को शैतान बना देती है। इसीलिए तो शराब के नशे में चूर व्यक्ति दूसरों से न केवल लड़ता झगड़ता है बल्कि अभद्र भाषाओं का प्रयोग करने से बाज नहीं आता। इसके अलावा हमारे वेद पुराणों में भी मदिरा पान को बहुत ही बड़ा बाधक माना गया है। इसीलिए वेद में शराब का सेवन करने वाले लोगों को शैतान की संज्ञा दी गई है। ऋग्वेद में बताया गया है, सुरापान करने वाले या नशीली पदार्थों को पीने वाले अक्सर युद्ध, मारपीट या उत्पात मचाया करते हैं। इसीलिए ऋग्वेद में भी मदिरापान वर्जित बताया गया है। लेकिन ऋग्वेद में ही यह भी लिखा हुआ है कि देवता सोम रस का सेवन करते हैं और आजकल के अज्ञानी लोग इसी सोम रस को मदिरापान से जोड़कर देखते हैं, जबकि सोमरस एक रासायनिक प्रक्रिया से बनाया हुआ विशेष द्रव्य बताया गया है। दरअसल दोस्तों, होता क्या है, जब मदिरा शरीर के अंदर प्रवेश करती है तो वह व्यक्ति के अंदर से विचार, संस्कार, विवेक और सद्भाव को बाहर निकाल देती है, जिससे व्यक्ति की सोचने और समझने की क्षमता खत्म हो जाती है। विज्ञान इस विषय पर कहता है कि जब आप शराब का सेवन करते हैं तो आपको शराब हजम नहीं होती, यह आपके रक्त प्रभाव में तेजी से अवशोषित कर ली जाती है और बहुत जल्दी आपके शरीर के हर हिस्से में फैल जाती है। शराब पहले आपके मस्तिष्क को प्रभावित करती है, और आपकी सोचने समझने की क्षमता प्रभावित हो जाती है। दोस्तों, पहली बार शुक्राचार्य ने शराबबंदी करवाई थी। मदिरा पान को लेकर हिंदू धर्म ग्रंथों में एक कथा का वर्णन मिलता है जिसमें असुर गुरु शुक्राचार्य ने असुरों के लिए मदिरापान बंद कर दिया था। इस कथा के अनुसार मृत संजीवनी विद्या सीखने के लिए देवगुरु बृहस्पति के पुत्र कक्ष दैत्य गुरु शुक्राचार्य के पास गए। यह बात असुरों को बिल्कुल पसंद नहीं आई और उन्होंने कक्ष को मारने का हर संभव प्रयास किया, लेकिन कक्ष का शुक्राचार्य के संरक्षण में होने के कारण असुर कुछ नहीं कर पा रहे थे। फिर एक दिन मदिरा पान किए हुए असुरगढ़ कक्ष को भस्म कर धोखे से शुक्राचार्य को भी मदिरापान करा देते हैं। मदिरा के प्रभाव से कुछ समय तक शुक्राचार्य भी संजीवनी विद्या का प्रयोग करके जीवन दान नहीं दे पा रहे थे। तब उन्हें एहसास हुआ कि शराब व्यक्ति का शत्रु है और उन्होंने तत्काल असुरों के लिए शराब पीना बंद करवा दिया। लेकिन असुर जाति शराब पीना कभी छोड़ नहीं पाए। धीरे धीरे करके समाज के अन्य वर्ग ने भी मदिरा पान को गलत माना। दोस्तों, एक बार लंकापति रावण ने अपनी बहन शूर्पणखा को ज्ञान दिया था कि ऐसा इंसान जो मदिरा पान करता है वह जीवन भर दुखी ही रहता है, क्योंकि शराब के सेवन से व्यक्ति की लज्जा चली जाती है, वह गलत कर्म करने पर भी कभी लज्जित महसूस नहीं करता। इसके अलावा नारद पुराण में भी शराब के सेवन को महापाप बताया गया है। नारद पुराण के अनुसार शराब तीन प्रकार के होते हैं। पहला गौड़ी अर्थात गुड़ से निर्मित की गई शराब, दूसरा पैस्टी अर्थात आटे से बनाई गई शराब और तीसरा प्रकार है माधवी यानी ऐसी शराब जिसे फूल और अंगूरों के रस से निर्मित किया गया हो। नारद पुराण में वर्णन मिलता है कि स्त्री हो या पुरुष, दोनों को ही इन तीनों प्रकार के शराब से हमेशा दूरी बनाकर के रखनी चाहिए। किसी भी प्रकार की शराब पीने से मनुष्य पाप का भागीदार बनता है, जिसकी सजा उसे इस मृत्यु लोक में तो भोगनी ही पड़ती है, लेकिन मृत्यु के बाद नरक में भी भोगनी पड़ती है। ऐसा मनुष्य जो शराब का सेवन करता हो उनसे भगवान हमेशा दूरी बनाकर के रखते हैं। अगर कोई व्यक्ति पूरे दिन धर्म भक्ति पूजा पाठ इत्यादि करता है और रात में शराब का सेवन करता है तो ऐसे व्यक्ति से भी भगवान हमेशा नाराज रहते हैं और शराब पीने से उनकी पूजा कभी भी सफल नहीं होती। ऐसे मनुष्य पर भगवान कभी प्रसन्न नहीं होते और उन्हें हमेशा दुखों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, शराब पीने के अलावा जो व्यक्ति किसी दूसरे को शराब पीने के लिए मजबूर करते हैं उन्हें भी मृत्यु के बाद नर्क में कई तरह की यातनाएं भोगनी पड़ती है। नारद पुराण के अलावा garudpuran में भी इस बात का उल्लेख मिलता है कि जो मनुष्य शराब का सेवन करता है उन्हें अगले जन्म में कुत्ते की योनि प्राप्त होती है।
साथ ही यह भी बताया गया है कि एक बार शराब पीने से मनुष्य के पाप सत्तर जन्मों तक बढ़ जाते हैं, अर्थात अगर आप एक बार शराब पिएंगे तो आपको सत्तर बार और धरती पर जन्म लेना पड़ेगा। तो इसीलिए हमेशा मदिरा से दूरी बनाकर रखें। साथ ही मदिरापान करने वालों से मित्रता ना करें, क्योंकि जैसी संगत वैसी रंगत होने में ज्यादा समय नहीं लगती। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।